इसने बाइबल हमें सिखाती है नीती वचन चार अध्याए 23 परत में सबसे अधिक अधिक अपने मन की रक्षा कर तेकि जीवन का मूल सोत्र वही है हर एक मनिश्यो को अपने मन की रक्षा करनी चाहिए कि इन बातों से आपको अपने मन की रक्षा करनी है परमिश्वन ने आपको और मुझे बनाया है इस संसार में हम करप्ट ना हो जाए शेतानी ताक्ते हमें करप्ट ना करते इन सब बातों को लेकर हमें सचेत रहना चाहिए कि शत्रू हमारे जीवन को बरबाद ना करते बाइबल कहती है बुद्धिमानों की संगती करो कौन है बुद्धिमान बुद्धिमान वो है जो पाप से बचता है समझदार वो ही है जो पाप से घर्णा करता है ऐसे बुद्धिमान लोगों की संगती हमें करने चाहिए जो परमिश्य का भाए मानते हैं जो डरते हैं परमिश्यों से उसके वचन के उसाथ जीवन जीते हैं आप अपने मन की रक्षा तभी कर सकते हैं जब आप परमिश्यों के वचन से जुड़े हो परमिश्यों के वचन रोज धीरे धीरे बार बार हमें अपने मन में भरना चाहिए शेर का बच्चा शेर होता है, गदे का बच्चा गता होता है साप का बच्चा साप होता है, हीरन का बच्चा हीरन होता है परमेश्वर का बच्चा परमेश्वर जैसा होता है आप परमेश्वर जैसे सुभाव को, परमेश्वर जैसे कार्यों को ये इचाहते हैं कि आपके जीवन से वो प्रगठ हो, आपको परमिश्य के वचन को अपने मन में भरना अधियाविश्यक है बजन सहीता 119.11 पद में हम ऐसा पढ़ते हैं दाउद कहता है, मैंने तेरे वचन को अपने मन में रख छोड़ा है कि तेरे विरुद पाप ना करो परमिश्य का वचनी है, जो हमारे मन को पवित्र बनाए रखता है परमिश्य का वचन आप मनन करें, चिंतन करें यदि आप परमिश्य के वचन को नहीं पढ़ते हैं, उस पर मनन नहीं करते हैं शैतान ऐसे मन पर राच्चे करना शुरू करतेगा यह ऐसा है यदि आप अपनी जमीन पर घर नहीं बना रहे हैं तो कोई और उस पर घर बना लेगा जिजरूरी है कि आप अपने मन पर परमिश्यों को राजा ठेरा दे परमिश्यों आपके इच्छा के खिलाफ जाकर कुछ भी नहीं करेंगे परमिश्यों आपके इच्छा के अनुसारी आपके जीवन में कारे करता है परमिश्यों आपके विल के अगेंस्ट में जाकर कुछ भी नड़ने नहीं लेता हमारा उधार भी इसी पर शामिल है तुझे बचा लिया तेरी विश्वास ने तुझे जंगा किया हम चाहेंगी तो परमिश्वर करेंगे बुरा मन कभी भी सफलता हासिल नहीं कर पाता है बुरा मन हमेशा दुखी होता है निराश होता है जीवन में बहुत दुख उठाता है जिस बिकारे में हाथ लगाएगा आसफलता पारमिश्वर का वचन ही आपके मन को शुद पवित्र करता है प्रभी एश्वर मसी ने सिखाया मत्ति पन्रा में जो कुछ हमारे मूँ में जाता है वो इंसान को शुद नहीं करता पर जो हमारे मन से निकलता है वो इंसान को शुद करता है तो कि मन से ही बुरे व प्रेविचार गलत-गलत बाते निकलती हैं, इसी वज़े से इनसान दुखी होता है, परमिश्यों नहीं चाहते कि आप अपने जीवन में निराश हों, परेशान हों और आसफल हों, वो आपको बढ़ोहत्री के वचन देकर बना चुके हैं, परमिश्यों की हारती के इच्छ ह कि वो आपको बढ़ाएं, हर प्रकार से आपको फैलाएं, पर ये तब ही संबभ होगा, जब आपका ध्यान, आपके कान, परमिश्यों की वचन की ओल लगे रहेंगें, मैंने तेरे वचन को अपने मन में रख छोड़ा है, ताकि तेरे विर्दपाप ना करो, यदि मन में परमिश्यों की वचन है, और वो आप पर कारिय कर रहा है, तो परमिश्यों आपके मन का स्वामी है, आपके विचार, आपकी कल्पना, आपके काम परमिश्यों जैसा होग जब आप परमिश्य की वच्छन से जोड़ते हैं then God's thoughts will be your thoughts परमिश्य की वच्छार आपके अपने विचार होने लगते हैं then God's work will be your work परमिश्य के कारी आपके कारी होने लगते हैं परमिश्य कभी आसा फल नहीं होता धन्ने हैं वो जो उसके वचन के नुसार चलते है वो भी कभी आसा वर नहीं होते हाललूया